हे स्टूडेंट्स, आज इस tutorial में मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट formula को derive करने जा रहा हूं, cos x plus y is equal to cos x cos y minus sin x sin y। अब देखो, इसको सॉल्व करने के हमारे बेसिकली तीन स्टेप्स हैं, बड़े सिंपल से तीन स्टेप्स हैं। सबसे पहले हमें एक Unit Circle चाहिए और उसको यूज़ करके हम तीन coordinates लेंगे। ये क्या होंगे ये मैं आपको बताऊंगा। और ये जो coordinates हैं इनको यूज़ करके हमारे पास ये दो triangles आएंगी, ठीक है, एक ये रेड वाली और एक ये ब्लू वाली। और फिर हमने इन दोनों triangles को congruent proof करना है। तो बेसिकली हमें दो congruent triangles बनानी है। वो कैसे, वो आपको पता चलेगा। जब ये दोनों triangles congruent हो जाएंगी तो ये जो लेंथ है और ये जो लेंथ है ये आपस में इक्वल हो जाएगी, क्योंकि congruent triangles के कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स इक्वल होते हैं। तो फिर हम distance formula लगाएंगे और बस distance formula लगाते ही ये जो formula है ये हमारा सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो लेट्स सॉल्व इट नाउ। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा बहुत इंपॉर्टेंट टिप बता देता हूं कि ये तीनों पॉइंट्स हमें किस तरह से लेने हैं। ये जो सबसे पहला पॉइंट है ये मान लो यहाँ पे x एंगल बनाता है और ये जो दूसरा है ये यहाँ पे y एंगल बनाता है, ये y एंगल है। तो मुझे इस तरफ को भी एक और ये पॉइंट चाहिए जो यहाँ पे y एंगल बनाता हो, ताकि ये total angle x plus y बने और ये टोटल एंगल भी x प्लस y बने। तो बस इसी को लेके हम दो congruent ट्रायंगल बनाएंगे फटाफट और फिर इसको हम सॉल्व कर लेंगे। अब ये मेरे पास एक Unit Circle है। Unit Circle मतलब जिसका रेडियस जो है वो वन यूनिट हो, और ये मेरे पास x एक्सिस है, ये मेरा y एक्सिस है, ठीक है। और सेंटर मान लो जो सर्कल का है वो जीरो जीरो पे है, ओके। अब मुझे इसके सरकमफ्रेंस पे कोई तीन पॉइंट्स लेने हैं। क्यों लेने हैं मैं आपको बताता हूँ। देखो, मुझे ये पता है कि मेरा formula जो है वो है cos x plus y, तो cos ऑफ सम एंगल, ठीक है। तो ये बेसिकली एंगल है, लेकिन इस एंगल को मैंने दो पार्ट्स में स्प्लिट कर रखा है, एक x में और एक y में, राइट। तो इसका मतलब मुझे यहाँ पे एक पॉइंट चाहिए जो x एंगल पे हो, फिर एक और चाहिए जो प्लस y पे और हो। कैसे मैं बताता हूँ, देखो सबसे पहले मैं x की बात करता हूँ। ये मान लो कोई भी एक पॉइंट है इसकी सरकमफ्रेंस पे, वो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, कहीं पे भी हो सकता है, ठीक है। तो ये मैंने इसको यहाँ पे ले लिया और ये मान लो कि सेंटर ऑफ द सर्कल पे x एंगल बनाता है, ठीक है, x एंगल बनाता है। तो ये मान लो ये पॉइंट है ए बी, और यहाँ से अगर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दूँ तो ये जो लेंथ है ये ए हो जाएगी, ये बी हो जाएगी। लेकिन हमें ये पता है अब ये राइट एंगल ट्रायंगल है। अब हमें ये पता है कि साइन x कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर ओवर हाइपोटेन्यूज यानी कि बी बाय वन तो बी हो गया, और cos x हो जाएगा बेस ओवर हाइपोटेन्यूज तो वो हो जाएगा ए। तो हम बहुत बार ये पढ़ चुके हैं कि कोई भी Unit Circle में जो Unit Circle 0 0 पे लाई करता हो उसके किसी भी एक सरकमफ्रेंस के ऊपर कोई पॉइंट हो वो जितना एंगल बनाता है, यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट बनते हैं वो हमेशा बनते हैं cos x sin x, ठीक है। तो ये इसके coordinates होते हैं, cos x sin x coordinates हो गए। अच्छा, अब मान लो मैं क्या करता हूँ, मैं एक पॉइंट और ले लेता हूँ, ये मैं एक पॉइंट यहाँ पे और ले लेता हूँ इसी की सरकमफ्रेंस के ऊपर जो एडिशनल एंगल बनाता है y, एडिशनल एंगल बनाता है y। तो टोटल एंगल कितना हो गया, टोटल एंगल हो गया मेरा x प्लस y, है ना, ये पूरा एंगल x प्लस y हो गया। तो इसी लॉजिक के हिसाब से, इसी लॉजिक के हिसाब से ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट के coordinates क्या हो जाएंगे, cos x plus y comma sin x plus y, right. ये जो पॉइंट है ये x एंगल बनाता था तो ये cos x sin x हो गए। ये जो पॉइंट है ये ओवरऑल कितना एंगल बना रहा है, x प्लस y, तो ये हो गया cos x plus y sin x plus y। अब मैं ये सब क्यों कर रहा हूँ ये भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। लेकिन मेन बात ये है कि मुझे cos x प्लस y तक जाना था तो cos x प्लस y मुझे ऐसे मिल गया, ठीक है। पहली बात ये चीज़ तो मिल गई cos x प्लस y कहाँ पे। अब आप ये देखो, जितना एंगल मैंने ये इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक ये y एंगल जो बनाया है, यही एंगल अगर मैं नेगेटिव साइड पे बना दूं इतना ही, यानी कि ये माइनस वाई, ठीक है, यहां से ये यहां नीचे की तरफ चला गया, और जितना एंगल ये था उतना ही मैं अगर यहां बना दूं तो इसके कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, cos minus y comma sine minus y, right. Same logic, जो एंगल है यहाँ x था, यहाँ एंगल x प्लस y था, यहाँ एंगल जो है वो माइनस वाई है, तो ये इसके coordinates हो गए cos minus y sine minus y। तो सबसे पहले तो मुझे ये तीन coordinates चाहिए यूजिंग Unit Circle। ये तीनों coordinates आ गए। अब ये जो तीनों coordinates आ गए ये मुझे दो triangles देंगे, दो congruent triangles। कैसे, अब मैं आपको ये बताता हूँ। तो देखो ये मेरे पास, अब मैंने ये पॉइंट्स लिए थे cos x plus y sin x plus y ये हो गया, cos x sin x ये हो गया, और cos minus y sin minus y ये हो गया, ठीक है।
ये ज़ीरो ज़ीरो पे था सर्कल, Unit Circle है, तो इसका मतलब ये जो डी पॉइंट है इसके coordinates वन ज़ीरो हो जाएंगे, राइट। ठीक है, क्योंकि radius of the circle one है तो x coordinate वन हो गया और y यहाँ पे ज़ीरो है तो वन ज़ीरो हो गया। अब आप ध्यान से देखो, अगर मैं, अगर मैं B और D को ज्वाइन कर दूं तो ये मेरे पास एक ट्रायंगल आ जाती है BOD, ठीक है। तो BOD ये एक रेड वाली ट्रायंगल आ गई। सिमिलरली अगर मैं ये A और C को ज्वाइन कर दूं तो ये मेरे पास एक ट्रायंगल और आ जाती है, ये ब्लू वाली। अब ये दोनों ट्रायंगल्स जो हैं, ये दोनों triangles congruent triangles हैं। कैसे, ये मैं आपको बताता हूँ। देखो मैं काम करता हूँ, इस ट्रायंगल को ये मैं निकाल के यहाँ रख देता हूँ और इस ट्रायंगल को निकाल के ये मैं इधर ले आता हूँ। अब ये दोनों congruent कैसे हैं? देखो ये एक्चुअली मेरे पास क्या है, ये है O, ये है B, ये है D और ये है O, ये है A और ये है C, ठीक है। अब इन दोनों triangles में OB जो है वो रेडियस है, OD जो है वो भी radius of the circle है, OA ये भी radius of the circle है और OC वो भी radius of the circle है। Radius, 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 तो ये तो हो गया रेडियस। अब ये वाला एंगल कितना है, ये एंगल है x plus y, ठीक है। ये एंगल x था और उसमें मैंने y और ऐड कर दिया था, तो ये total angle BOD, BOD ये x plus y हो गया। अच्छा, दूसरी तरफ से ये एंगल x था और ये एंगल कितना था, माइनस वाई, हमने नीचे माइनस वाई बनाया था, तो टोटल एंगल कितना हो गया, माइनस वाई। तो चलो एंगल है ना, एंगल का साइन तो पॉजिटिव नेगेटिव हो सकता है, लेकिन उसकी क्वांटिटी तो y ही है। तो ओवरऑल अगर मैं इसकी क्वांटिटी देखूं, ये जो मेरा एंगल है, ये एंगल जो है ये भी बेसिकली x plus y ही है, राइट। ये एंगल भी, इसका मेजरमेंट भी तो x plus y आ रहा है। तो हुआ क्या कि OB is equal to OA और उसके बाद angle BOD is equal to angle AOC और उसके बाद OD is equal to OC। तो side angle side, so by SAS congruence rule triangles are congruent. ये दोनों triangles congruent हो गई। अब congruent triangles की कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स जो हैं वो इक्वल लेंथ की होती हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो BD है, ये जो BD है, यही साइड इसकी बची हुई है, ये AC के बराबर हो जाएगी। तो ये जो BD, ये जो BD है, ये एक्चुअली AC के बराबर हो गई, राइट।
अब ये दोनों अगर बराबर हैं तो अब मैं इसका डिस्टेंस निकालूं और इसका डिस्टेंस निकालूं, वो डिस्टेंस दोनों आपस में इक्वल होंगे क्योंकि ये साइड्स की लेंथ इक्वल है। तो बस Distance formula लगा के अब मैं बड़े ही इजीली अपना formula जो है उसको डिराइव कर लूंगा। कैसे, अब हम इसके ऊपर बात करते हैं। अब हमारे पास अगर कोऑर्डिनेट प्लेन में दो पॉइंट्स हों A B, x one Y one, x two Y two, तो उन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको निकालने का ये formula होता है। ठीक है, हमने लोअर क्लासेस में पढ़ा था। तो स्क्वायर रूट को अगर मैं उधर ले जाऊं तो A B square is equal to x one minus x two whole square plus y one minus y two whole square के बराबर होता है। अब यही चीज़ मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगा। मुझे ये पता है कि बी डी डिस्टेंस ए सी के बराबर है, तो इसका मतलब ये है कि ए सी स्क्वायर जो है वो बी डी स्क्वायर के बराबर होगा। ठीक है, तो A C square B D square के बराबर होगा। तो बस ये Distance formula लगा के मुझे इसको इसके बराबर करना है और वहां से मेरा आंसर आ जाएगा। कैसे, लेट्स सॉल्व इट। तो अब हमें पता है कि A C square B D square के बराबर है, तो सबसे पहले मैं ए सी स्क्वायर निकालता हूँ। तो ए के coordinates cos x sin x और इसके cos minus y sin minus y, तो इसके x कोऑर्डिनेट में से इसका x कोऑर्डिनेट माइनस करूंगा तो वो हो जाएगा cos x minus cos of minus y, तो इसका whole square plus y coordinate में से y कोऑर्डिनेट माइनस करो, तो यानी कि sin x में से मैं माइनस करूंगा sin माइनस वाई, तो इसका होल स्क्वायर। तो ये कितना आ जाएगा, देखो देखो ये तो हो गया cos x, cos of minus y क्या होता है, cos y, तो ये हो जाएगा माइनस cos y। ठीक है, तो ये formula आपको पता होना चाहिए। प्लस यहाँ पे हो गया मेरे पास sin x, अब sin minus theta minus sine theta होता है, तो sin माइनस वाई कितना आ जाएगा, माइनस साइन वाई, तो माइनस बाहर आएगा तो ये प्लस साइन वाई हो जाएगा। ठीक है, इसका होल स्क्वायर, तो इसको खोल लो, ये हो जाएगा cos square x plus cos square y minus two times cos x into cos y, और इसको खोलूंगा तो ये हो जाएगा plus sine square x plus sine square y plus two times sine x sine y. अब cos square x plus sine square x हो गया one, cos square y plus sine square y हो गया वन, और इन दोनों में अगर देखो तो माइनस टू कॉमन है, तो अंदर क्या बच गया, ऊपर बच गया cos x cos y minus sine x sine y. तो ये मेरे पास हो गया टू माइनस टू और ये हो गया cos x cos y minus sine x sine y.
अगर आप ध्यान से देखो तो ये ब्रैकेट वाली जो चीज़ है ये आपके formula की राइट हैंड साइड है, ठीक है। तो ये हो गया मेरे पास ए सी स्क्वायर और इसको मैं बोल देता हूँ से इक्वेशन नंबर वन। अब मुझे निकालना है बी डी स्क्वायर, तो अब मैं बी डी स्क्वायर निकालता हूँ। तो इसके x कोऑर्डिनेट में से इसका x कोऑर्डिनेट वन और इसके y coordinates में इसका y कोऑर्डिनेट ज़ीरो, ये मुझे सब्ट्रैक्ट करने हैं। तो ये मैं कर लेता हूँ। तो ये हो जाएगा cos of x plus y minus one इसका whole square plus sine of x plus y minus zero इसका होल स्क्वायर। तो ये कितना आ जाएगा, ये हम क्विकली यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हो गया मेरे पास cos square x plus y plus one minus two times cos of x plus y, और इसमें से ये ज़ीरो माइनस की तो इतना ही रह गया, उसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा sine square of x plus y. अब cos square x plus y और sine square x plus y ये मेरे कितने हो गए, one plus one minus two times cos of x plus y. तो sine x plus y वाली टर्म जो है वो अपने आप ही गायब हो जाती है इसके साथ मिलके। तो ये मेरा हो गया two minus two cos of x plus y. तो ये रहा एक्चुअल formula की left hand side cos x plus y. अब ये मेरी बी डी स्क्वायर के बराबर है, इसको मैं बोल देता हूँ इक्वेशन नंबर टू। तो अब A C square B D square के बराबर है, तो फ्रॉम वन एंड टू मेरे पास क्या आ गया, फ्रॉम वन एंड टू, वन की राइट हैंड साइड है two minus two cos x cos y minus sine x sine y is equal to two की राइट हैंड साइड है two minus two cos x plus y. ये टू के साथ ये टू कट गया, तो ये मेरे पास कितना हो गया, ये ऑलमोस्ट हम सॉल्व कर चुके हैं अब। So this implies minus two और अंदर रह गया ये cos x cos y minus sine x sine y is equal to minus two times cos of x plus y. तो ये माइनस टू के साथ माइनस टू भी कैंसिल हो गया और जो हमें चाहिए था वो हमें मिल जाएगा। उसको मैं इधर लिख लेता हूँ cos x plus y is equal to, इसको उधर लिख लो, ये रह गया इधर cos x Cos y minus sine x sine y, और यही हमें प्रूव करना था, राइट। सो गाइस बड़ा सिंपल सा है, तीन स्टेप्स। पहले तीन coordinates लेने हैं, उनसे दो triangles बनेगी, उनको congruent प्रूव करना है, तो उससे दो साइड्स इक्वल जो हमें मिलेंगी उन पे distance formula लगाना है, दैट्स इट। उससे हमारा ये formula जो है वो बड़े इजीली डिराइव हो जाएगा, ठीक है। सो आई होप कि ये आपको बड़े अच्छे से समझ में आ चुका होगा, and if you really like this tutorial then please share it with your friends and your classmates.